यह हमारा कॉल्टरा आ गया है ठीक है अब हमने इसके इंदर नीव डॉकुमेंट लेना है Ctrl N जिसकी Short Command है ठीक है तो यहां पर हमने अपना Size सेट कर लेना है कि यहां में किस Size का यहां पर Size सेट कर लेता हूं इंच में ही 7.5 इंच में और Height में 2 CMY स्लेट कर लेना है 300 dpi ठीक है और OK कर दिना है तरा Size आगया आपके सामने बिल्कुल ठीक है अब हमने इसके अंदर रहकर डिजाइन बिनाना है तो सबसे पहले हमने इसका Background एड़ करना है F6 यहां पर आपकोश्व हो रहा Rectangle Tool F6 की Short Command है अगर हम Rectangle Tool के उपर Double Click करें तो इसकी Background खुद बहुत आजएगी तो यह देखिए दोस्तों यह हमारे पास इसकी Background आ गई है अब हमने इसके अंदर Color Fill करना है हम इसके अंदर यह Color Fill कर देते हैं और Outline इसकी भतम कर देंगे ठीक है तो अब हम चलिए In Page में चलते हैं मदीना मदीना चिकन एंड बीफ शाप में नीचे नाम लिखना है नाम है अरफान नाम के आगे फून नमर में उनका आएगा जो हम बात में लिख लेंगे ठीक है हुमारे पानी के जस्तिया तो दोस्तों हमने इस सब को Select कर लेना है कंट्रोल बी से हम इसको बोल्ड तो हमने इसको कॉपी कर लेना है इसको कॉपी करने के बाद हमने इसको सिंपली पेस्ट कर देना है कंट्रोल बी इसकी शोट कमाड है और हम फॉर्ट दबाएंगे तो यह हमरे बाद फून से क्रीन आ जाएगी ठीक है यहां पर हम अब इसका स्केल डाउन करेंगे इसका हम साइज इसको हम मिनिमाइस करेंगे तो हम यहां पर फाइफ तैब बाइफ मतलब हमें चोटा चोटा करना यह बहुत बड़ा साइज़ आ तु ठीक है तो अब हमने इसको एक साइट पर राक लेते हैं इसको इन ग्रूप करना है अन गृप करने के बाद हमने इसको कंट्रोल कियो या फिर आप राइट क्लिक करके करके दो कर्वार कर सक को हमने लग कबाइन कर देंगे पीफ शॉप को अलग कर देंगे ठीक है और अलफान कर देंगे मैंन कर दे buck ठीक है अब यह हमारे bleibt अलग अलग बने मशेद को छोटा कर देदे दे है मदीना इन ची कर लेंगे क्याहरे हमने इसको यहां पर रखना है यहां पर हम इसको set कर लेंगे और shift की मदद से हम इसको बढ़ा करेंगे ठीक है जोस्तों यह थोड़ा ज्यदा बढ़ा हुआ तो करेंगे ठीक है अब किया कर लेना है इसको हमने page डाउन कर दिया ठीक है और इसको बाइट कर देंगे और हमने इनको और इसको करके group कर दिना है अब इनको outline देनी है हम चीज्च डाउट रण देंगे निया धी अर्वध क्यों सपाइट माने कि रव्ध करते हैं और वाइट कर देने हैं धीक है इसको ऑन राट कर देने हैँ ठीक है इसके outline हielle करते हम बंसक को सिलेक्ट करके साइज थोड़ा और चोटा कर देगे थोड़ा सा इस तरह ठीक हो गया इन सब को सिलेक्ट करेंगे ग्रुप कर देंगे ठीक है अब हम ने इसके उबर कुछ पिक्चर्ट कर लगानी है कुछ बैंक्गरांड समगरा एड़ करने हैं तो इसको फिलाल हम नहीं पिक्चर्ट करके राख लेते हैं तो हम यहां से कुछ पिक्चर्ट करेंगे तो दोस्तों मैंने पहले से ही फोल्डर के अंदर कुछ चीज़े रख दिया ताके आपका भी टाइम बचाएगा और मेरा भी ठीक है यह हमने बैक्ग्रॉंड सेट करनी है इस बैक्रॉंड को हम बनागर इसको यहां से पावर क्लिप कर देंगे और फिल कर देंगे ठीक है राड़िट करने के बाद हम इस बैक्राउन को तक्रीब यहां बागर करके सेट कर देंगे ट्रांसपरेंसी करेंगे इसको हम अपरवली सैट से ट्रांसपर कर देंगे ठीक है तो दोस्तों यह देखिए यह हमारा अच्छा सा डिजाइन बनने लगा है अब हमारा यह सामने आ रहा है तो इसको हम थोड़ा सा फूर्डोन कर देते हैं यह ठीक है यह रफान को अनग्रूप कर देंगे रफान को हम यहां पर लगा लेके हैं यहां पर ठीक है तो यहां पर इसका फूर्ड नमबर एड़ कर देंगे तो आप यहां पर अपना नमबर बगारा लगा सकते हैं यहां से एरियर ब्लैक कर देता हूं हम इनको ग्रूप कर देंगे एफ्ट्वेल करेंगे इसको आउटलाइन देंगे तकरिवन थ्री पिक्जल्स इसको आप ब्लू करके उपर वाइट आउट देंगे तो यह देंगे दोस्तों यहां पर कुछ प्रोब्लम आ रही है हम कंट्रोल के साथ क्लिक करके तुदा पीछे करने में ठीक है तो यह भी हो गया तो दोस्तों अब इसकी बारी है तो इसको हमने चोटा कर लेना है यहां बन लाकर इसके इंदर हम यह लबा देगे ठीक हो गया है इन दोनों को कंट्रोल सी और इस से सेंटर कर देंगे ठीक है और इसको हम वाइट कर देंगे इंदर से कंट्रोल के साथ पेज आप पेज आप दो बार किया तो यह सामने आजेगा अधिकर लाट देदिया इसकी वी आउटलाइन अधिक है तो हमने लगानी है पिक्चर्स पिक्चर इंपोर्ट कर लेते हैं एक यह इन दो दो फिलहाल लगा गए फिर देखते हैं कि यह हमारी एक पिक्चर्स स्वेट के लेबाने हैं यह हैं इसको हम यहां बन लगा लगे ठीक है इन दोनों को अब यह देखें इन दोनों को फिक्चर्स थोड़ी से मिक्स हो रही हैं तो हम इन दोनों को थोड़ा सब गलो दे देगी तो हम यहां से वाइट कलर में करते हैं थोड़ा के बाहर आजाए तो दोस्तों अब हम इस मोली को भी दे देते हैं तो हम यहां बर जाएंगे अब यहां से हम वाइट कलर स्लेट कर देंगे ठीक है इसको स्लेट करने के बाद हमने पोर्टर स्लेट कर देना है तो यह बहुत देदा होगे हैं तो हम थोड़ा बार देगे ठीक स्लेट कर देगे तो यह देखिए तो परिबन इतना काफी है और आप हम यहां पर कुछ बीफ वगरा की चिकन वगरा की पिक्चर्थ वगरा सेट करनी है इस तो बिलकुर सिंपल सा डिजाइन बना रहा हूं फर्स टाइम तो इंशाला मैं आपके लिए के लिए इसके बाद बहुत अच्छी ची वीडियो बगरा भी लेके आना वाला हूं अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिएगा यह ठीक है यह कॉपी यह कॉपी हम यहां भी लेगे दें इस अब को हम सेलेक्ट करेंगे लाइन अब डिस्टिब्यूट में जाएगे ठीक है यह अब डिस्टिब्यूट सेंडर तो यह इस साइड बे ड्रैग कर लेंगे ताके इसको भी शेक है हमने इन सब के अंदर वाइट कलर फिल कर देते हैं ताके इसको पता चैनल जाएंगे अरे पास स्पेस बदाना कितनी है इसको वह इस सब को हम मुली सब क्लॉक शड़क देगी ठीक है अब हम पिक्चर्स इंपोर्ड करते हैं जो इसके इंदर लगानी है बीफ की एक ये एक ये दो पिक्चर्स करेंगे और चिकन की हम रिगा लेते हैं किये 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 कि देख लेते हैं यह हमें बस्ट लगे हो ही लेते हैं अब लुए यह हमारे पास पिक्चर्स आगी ठीक है इनको आपने पौबर क्लिप करना है वे इसके इंदर करके यहां तो फिल ठीक है यह ही पाउर क्लिप और पिर इगी हम इसको भी इसको भी हम इसको फिल कर में इसको तो इनको हम कि यह रहा गई है इसको भी कर दिया ठीक है तो दोस्तों हमारे पास डिजाइन बिल्कुर रडी है तो यह देखिए हमारे पास एक अच्छा सा डिजाइन बन गया है तो मैं इसको इसके अंदर हमने हमने इसके पर चोड़ा सा काम एक और कर लेना है इस तरह एक बॉक्स लेंगे ताके हमने जो किस्टुमर को चेक करवाने के लिए लुक अच्छी बना देनी है शिप्ट के साथ हम पर डाउन करेंगे और यहां पर एक हम लेकर इस तरह ड्रॉ कर देंगे ठीक है अब हमने ड्रॉ करने के बाद हम इसको ब्लैक कर देना है ठीक है और इसको अब ब्रीक कर देंगे अब अच्छोटानी कर लिए ठीक है अवामने इसको तरना है करवान टूबिट मैप अवामने देनंग्लार इसको राजियनंग्लार देख भी कर दीक कर देख वर्म हमने और ठीक है